या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेड संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा शक्ति की उपासना का पर्व नौरात्र टतिपदा से नौमी तक निश्चित नौते थे नौ नक्षत्र नौ शक्तियों की नवधा भक्ति के साथ सनातन काल से मनाया जा रहा है सरो प्रथम शिराम चदर जी ने इस शार्दीय नौरात्र पूजा का प्रारंब समुद्र तटपर किया था और उसके बाद दसमे दिन लंका विजय के लिए प्रस्थान किया और विजय प्राप्त की तभी से असत्य अधर्म पर सत्य धर्म की जीत का पर्व दशहरा मनाय जाने लगा आदिशक्त के हर रूप की नौरात्र के नौ दिनों में क्रमशा अलग-अलग पूजा की जाती है नौरात्र उत्सो देवी अंबा का प्रत्निधत्तु है वसंत की शुरुवात और शरद रुद की शुरुवात जलवाई और सूरज के प्रभावों का महत्तो पूण संगम मना जाता है इन दो समय मादुर्गा की पूजा के लिए पवित्र आवसर माने जाते हैं तोहार की तिथियां चंद्र कैलेंडर के अनुसार निर्धारित होती है देवी मा की तीसरी शक्ती का नाम है चंद्र घंटा नौरात्र उपास्न में तीसरे दिन की पूजा का अत्यदिक महत्तो है इस दिन साधक का मन मनिपूरुर चक्र में प्रविष्ठ होता है देवी चंद्र घंटा की गृपासे साधक को अलोकिक वस्तुओं के दर्शन होते हैं देवी सुगंधियों का अनुभव होता है और कई तरह की धनिया सुनाई देने लगती है जिससे मन विकारों से मुक्त होकर परम शांती का अनुभव करता है देवी मा की तीसरी शक्ती चंद्र घंटा जो परम शांती धायक है कल्यानकारी है और इसलिए हमें निरंतर देवी मा के इस पवित्र विक्रा को ध्यान में रखकर साधना करनी चाहिए उनका ध्यान हमारे इहलोक और परलोक दोनों के लिए कल्यानकारी है मा चंद्घंटा के मस्तक पर घंटे के आकार का आधा चंद्र है इसलिए देवी को चंद्घंटा कहा गया इनके शरीर का रंग सोने के समान अत्यधिक चमकीला है देवी मा के दस हाथ हैं वे खडग और अन अस्त्र शस्त्र से विभूशत हैं सिंग पर सवार देवी मा चंद्रघंटा की मुद्रा युद्ध के लिए उत्यत रहने की है इसके घंटे सी भयानक ध्वनी अत्याचारी दानव धैत राक्षस इन सभी दुषप्रवत्तियों के लिए अत्यन भैंकर है और इस ध्वनी को सुनकर वो कम्पित होते हैं प्रेत ब वीर्ता और निर्भायता के साथ सौमिता और विनम्रता का भी विकास होता है इसलिए हमें मन वचन और कर्म के साथ काया को विध विधान से परशुद और पवित्र होकर मा चंद्रघंटा की शानागत होकर उनकी उपासना और आराधना करनी चाहिए मा चंद्रघंटा की किर्भा से सादक के समस्त पाप और बाधाएं विनिष्ठ हो जाती है मा की आराधना सद्या फल्दाई है तुरंत भक्तों को फल प्राप्त होता है मा भक्तों के कष्ट का दिवारन शिग्र ही कर देती है इनका उपासक सिंग की तरह पराक्रमी और निर्भय हो जाता है मा का ये सुरूब अतिन्त सोम्यता और शाम्ती से परिपोन है मा चंद्रघंटा की आराधना से वीरता, निर्भैता के साथ साथ विनमरता का भी विकास होता है मुख नेत्र आदी संपूर्ण काया में कांति गुण की व्रद्धी होती है स्वर में देवय अलोकिक माधुर्य का समावेश होता है माचंद्रघंटा के भक्त उपासक जहां भी जाते हैं लोग उने देखकर शांति और सुख का अनुभो करते हैं मा के आराधक का ऐसा वेक्तुत विक्सित होता है जो अपने संपर्क में आने वाले हर वेक्त को प्रभावित करता है इसलिए मनवचन और कर्म से हमें देवी मा के सुरूप की आराधना करने चाहिए पूजा करनी चाहिए, अर्चना करनी चाहिए, ध्यान और स्मरन करना चाहिए अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के چوتھे सोरोप कुशमान देवी की यदि आपने अभी तक हमारे यूटीब चैनल को सस्ट्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें देवी मा की गृपाया आप पर सदयों बनी रहे जै मादूर के